Hello friend, welcome to our channel. हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो जो कैंडिडेट विश्व भारती में एडमिशन के लिए फॉर्म फिलअप किए थे वो लोग जानते हैं कि आज 28 अक्टूबर का काउंसलिंग को मैसेज मिल जाए, काउंसलिंग का मैसेज मिल जाएगा आपको आपके मेल पर, अगर आप सिलेक्टेड हो काउंसलिंग के लिए तो ठीक है। तो हमने एक वीडियो बनाकर दिया था जिसमें हमने बताया था कि कैसे आपको काउंसलिंग में अटेंड करना है और कौन सी कौन सी डॉक्यूमेंट आपको अपने पास रखना है जब काउंसलिंग होगा। तो अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो वीडियो आप देख लेना, तो आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा जब आपको काउंस आपका काउंसलिंग होगा, ठीक है। और और एक नोटिफिकेशन मतलब नया नोटिस आया है, तो वो नोटिस में क्या बोला गया है यही हम लोग आज डिस्कस करेंगे हमारे इस वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए हम लोग चले आए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। ऑफिशियल वेबसाइट में आने के बाद जनरल नोटिस पर आने के बाद ये जो 25 तारीख का एक नोटिफिकेशन आया है, इसमें क्या बोला गया है, notice for shifting a date of counselling of for internal candidate. तो यही नोटिस अगर आप मतलब क्लिक करोगे तो डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं पहले से ही डाउनलोड कर चुका हूं। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है विश्व भारती एडमिशन कोऑर्डिनेशन सेल, तो यहाँ पर बोला गया है notice for shifting of date counselling for internal candidate candidate Bhasha Bhavan, Vidya Bhavan and P S B B R S, वो जो भी डिपार्टमेंट है उसके लिए बोला गया है due to technical reason but Shiksha Bhavan external candidate BSc chemistry, BSc computer science status will be held 28 October आज के दिन। तो यहाँ पर एक तो यहाँ पर बोला गया है on account of unavoidable technical reason the schedule counselling of Vidya Bhavan. Vidya Bhavan में जो भी आता है अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने बोल दिया था कि विद्या भवन में कौन सी कौन सी मतलब सब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पर अगर क्लिक करोगे तो उस सब्जेक्ट का नाम चला आएगा और यहाँ पर लिखा भी हुआ है, ठीक है। इंटरनल बीए ऑल सब्जेक्ट दिया गया है, history, ancient Indian history, geography, economics, politics, philosophy and comparative religion. Bhasha Bhavan में ये सब, institute of language, internal internal ये सब, ठीक है। All subject English, Bengali, Hindi, Chinese. तो यहाँ पर जो बोला गया है कि internal subject will not be held on 28 October 2022 as notice 20 October and 21 October. तो यहाँ पर बोला गया है कि एक नोटिस दिया गया था 20 अक्टूबर एंड 21 अक्टूबर को, और जिसमें बोला गया था कि इंटरनल का भी काउंसलिंग होगा 28 अक्टूबर के, मतलब आज के दिन काउंसलिंग होने का डेट दिया गया था। लेकिन यहाँ पर बोला गया है कि the counselling of internal candidates of the above noted Bhavan subject will be reschedule, एक मतलब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को एक रीशेड्यूल किया गया है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर टेन ए एम का आप लोगों का काउंसलिंग हो जाएगा, ठीक है। जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है जिस जिस डिपार्टमेंट मतलब वही भवन, Vidya Bhavan, internal, BA all, Bhasha Bhavan, इंटरनल और जो भी डिपार्टमेंट है ये सब यहाँ पर बोला गया है कि 31 अक्टूबर को, मतलब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को 10 ए एम को आप लोगों का काउंसलिंग रीशेड्यूल किया गया है, उसी दिन हो जाएगा, मतलब 28 अक्टूबर को, मतलब आज के दिन नहीं होगा। However counselling of UG BSc programs external candidates on 28 October, मतलब आज के दिन at 10 A M and two thirty P M Shiksha Bhavan institute of science external subject will be held as per मतलब शेड्यूल नोटिस। तो एक्सटर्नल कैंडिडेट के लिए जो आज के दिन ठीक किया गया था उसी दिन, मतलब आज के दिन ही आप लोगों का काउंसलिंग हो जाएगा और आपको मेल भी चला जाएगा। अगर आपके पास मेल चला गया है तो हमें कमेंट करके प्लीज़ बताएंगे कि आपके पास मेल गया है कि अभी तक नहीं गया है, ठीक है। And details related to the counselling with intake category wise breakup will be uploaded in the admission portal shortly. यहाँ पर एडमिशन पोर्टल में सब कुछ डिटेल में बोला जाएगा। Zoom meeting link along with the some link notice below send through the mail to call for the candidate. तो आपके पास जो मेल जाएगा वहाँ पर ही आपको लिंक भी चला जाएगा कि कौन सी जूम की वीडियो कॉल में आपको मतलब ऐड होना है, ठीक है। एंड यहाँ पर कुछ गाइडलाइन भी दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसके अलावा और कुछ नहीं बोला गया है। और जो गाइडलाइन यहाँ पर दिया गया है इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बताया था फुल डिटेल्स में। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो देख लेना, आपका पूरा मतलब क्लियर हो जाएगा आपका जो भी क्वेरीज है वो, ठीक है। तो हम यहाँ पर ही आज का वीडियो कंप्लीट करते हैं। उसके बाद अगर कोई नया नोटिस आएगा तो फिर से हम वीडियो बनाकर आप लोगों को बता देंगे, ठीक है। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम इसी तरह के वीडियो यहाँ पर देते रहेंगे और देते हैं। Thank you.